Hello guys, this is Kuldeep and you are watching Study Center. आज के इस लेक्चर में हम बात करेंगे असम की। असम में इस टाइम काफ़ी फ्लड है। सो, असम में इस टाइम काफ़ी फ्लड होने के बावजूद वहाँ की जो रेगुलर लाइफ काफ़ी डिस्टर्ब हुई है। वहाँ के नेशनल पार्क, वहाँ के एनिमल्स, काफ़ी सारी चीज़ें डिस्टर्ब हुई हैं। सो, आज के इस लेक्चर में देखेंगे कि why are floods are so destructive in Assam, इनके फैक्टर्स को हम जानेंगे। सो, अगर आप गूगल पर असम फ्लड जैसे ही टाइप करके सर्च करेंगे तो गूगल ये शो करता है। सो, इससे हमें पता चलता है कि असम में अभी जो हालत है, सिचुएशन है, कितनी ख़राब है कि गूगल स्पेशली ये सारी चीज़ों को शो कर रहा है। Then ये कुछ दृश्य हैं असम के जो वहाँ पर हैं अभी। ये कुछ और तस्वीरें हैं, वहाँ पूरे गांव के गांव पानी में आए हैं। Then ये कुछ अदर पिक्चर, ये वहाँ के नेशनल पार्क के जो एनिमल लाइफ है, वहाँ एनिमल लाइफ भी काफ़ी सफ़र कर रही है। Then ये अदर राइनोस जो वहाँ पर काफ़ी फेमस है। सो असम फ्लड ये न्यूज़पेपर का कटआउट है। Then इसमें लिखा है कि Assam flood over 120 death and 26.38 lakh people affected in 27 district. Almost all over Assam में लोग इफेक्ट हुए हैं इस फ्लड से। So Assam flood, so Assam continue to be edge because of its flood disaster and this became annually calamity. So ये असम फ्लड अब हर साल की एनुअल कैलेमिटी बन गई है because Assam and Assam sees major flood every year. So Assam हर साल ये ऐसे फ्लड को फेस करता है और हर साल ही lives, lives are lost and millions of people get displaced, village, crops, infrastructure and others get destroyed. So in floods की वजह से वहाँ की लाइफ, वहाँ की विलेज, क्रॉप, इंफ्रास्ट्रक्चर, बाकी सब चीज़ें भी डिस्ट्रक्शन, डिस्ट्रॉयड फेस करती हैं। सो ऑलमोस्ट, और वहाँ का जो मेन या जो काफ़ी फेमस Kaziranga national park है, ऑलमोस्ट 85% आर एरिया आज सबमर्ज्ड, जो पानी में डूब गया है। Then इसमें न्यूज़पेपर में लिखा है कि animals die as flood water submerge Assam Kaziranga national park. So Kaziranga में जो एनिमल है वो काफ़ी सफ़र कर रहे हैं because more than 100 of wild animal including at least 8 to 10 जो हमारे रेयर राइनोज है या वन हॉर्न राइनोज हैं, वो उनकी डेथ हो चुकी है इस रिसेंट फ्लडिंग में। और जो सो डजन ऑफ और बाकी के जो अदर एनिमल्स हैं जिनमें कि डियर हैं, बाकी वाइल्ड बफेलो हैं, वो भी इस फ्लड में मारे जा चुके हैं। उनकी भी काफ़ी बड़े नंबर में या बड़ी नंबर संख्या में काफ़ी डेथ हुई है। और many died due to drowning, although Many are due to drawing और हो other although are hit by vehicle then as they attempted to escape. So इस चीज़ से बचने के लिए कुछ लोग डूबने से मैंने कुछ लोग जो भागने के या उस चीज़ से बचने के लिए व्हीकल के द्वारा हिट हिट हुए हैं। सो इससे उनकी डेथ हुई है। सो काजी सो इसमें मेन है Kaziranga national park. So it is a park in oh wait it is a national park in the Golaghat and Nagaon district of Assam में, जो असम के गोलघाट और नगांव डिस्ट्रिक्ट में है। Kaziranga has the largest population of wild wild water buffalo की लार्जेस्ट पॉपुलेशन है और ये it hold 50% of the world population. 50 world population की फिफ्टी फिफ्टी सेवन परसेंट ये होल्ड करता है। और this sanctuary which host two third of the world's great one horn rhino, जो वर्ल्ड की जो ग्रेट वन हॉर्न राइनो है वो यह सेंचुरी टू थर्ड होल्ड करती है और इसको as a world heritage site भी बोलते हैं। सो, असम ऐसे पांच नेशनल पार्क अपने यहाँ या अपने यहाँ रखता है या कंटेन करता है, जिसमें से एक काजीरंगा है, then second Manas, then Orang, then Dibru Saikhowa, then Nameri national park. ये पांच नेशनल पार्क जो कि असम में हैं। सो, इसके बैकग्राउंड के बारे में जानते हैं कि असम में इतना फ्लड क्यों आता है। While floods are regular annual feature in the Assam, जो कि अब रेगुलर हो गया या एनुअल हो गई है। Some year witness more destruction, लेकिन खास कुछ साल हैं कि काफ़ी ज़्यादा डिस्ट्रक्शन देखने को मिले। इनमें से कुछ हैं 1988, then 1998, then 2004। ये तीन ईयर काफ़ी डिस्ट्रक्शन फेस किया है और यह काफ़ी साल ये काफ़ी और ज़्यादा डिस्ट्रक्शन अनकम्पेयर अदर ईयर्स में काफ़ी डिस्ट्रक्शन फेस किया है। और इनमें से टू थाउजेंड दो हज़ार चार की जो फ्लड है इसने अफेक्ट इसने ओनली 12.4 मिलियन पीपल को अफेक्ट किया है अलोन, और उसमें से 251 लोगों की डेथ हो चुकी है इन 2004 की फ्लड में। So the current wave of flood की जो अभी करंट में जो चीज़ें चल रही हैं, सो उससे पता चला है कि उसमें अभी दो तीन से चार मिलियन पीपल इफेक्ट हुए, इससे ज़्यादा भी हैं और कुछ एक्सपर्ट बोलते हैं कि इससे और ज़्यादा चीज़ें भी ख़राब हो सकती हैं। So why flood is common, ये फ्लड जो असम में इतनी कॉमन क्यों, आखिर कौन कौन से फैक्टर इसमें वर्क करते हैं या किस चीज़ या किस रीज़न की वजह से ये फ्लड यहाँ आती है। उनमें से सबसे मेन रीज़न है ब्रह्मपुत्रा। ब्रह्मपुत्रा का कैचमेंट एरिया ब्रह्मपुत्रा, क्योंकि ब्रह्मपुत्रा के आने का जो एंट्री पॉइंट है या असम की जो टोपोग्राफी है उसमें भी ये करती है, because Brahmaputra is braided and unstable. एक तो वो ब्रेडेड है देन अनस्टेबल है। सो एंटायर रीच असम और ये पूरे के पूरे असम को उसमें रीच है उसकी ब्रह्मपुत्रा में। So the main reason behind the instability of the river are high sedimentation. जब भी आती है हाई सेडिमेंटेशन होता है और स्टीप स्लोप और स्टीप स्लोप होते हैं। सो अगर वहाँ पानी तेज़ी से भी आता है तो वो फ्लड के रूप वो फ्लड में कन्वर्ट हो जाता है। देन बिसाइड दिस फैक्टर, इस फैक्टर के अलावा अदर फैक्टर भी हैं जो कि असम की डिस्ट्रक्शन में थोड़ा कंट्रीब्यूट करते हैं।
Then it is, then it is called habitation, then deforestation, then population, then growth in catchment area. जो हैबिटेशन जो है वहाँ के रिवर के कैचमेंट एरिया में हैबिटेशन होने लगे, डिफॉरेस्टेशन जंगलों को काटना, ये भी ऑल्सो फैक्टर वर्क करता है। Then population growth in catchment area, जो रिवर के कैचमेंट एरिया जो पॉपुलेशन ग्रोथ हुआ है अचानक से ये सडनली, तो ये भी एक फैक्टर है जो कि असम के फ्लड में काफ़ी कंट्रीब्यूट करता है। बिकॉज जो इस रिवर के कैचमेंट एरिया में अगर रिवर में पानी दोबारा उस एरिया में आता है तो वो एज ए फ्लड की तरह रोल प्ले करता है। सो फैक्टर फॉर फ्लड इनको अक्सर पढ़ते हैं तो फैक्टर फॉर फ्लड में then high percentage of flood prone area, जो हाई परसेंटेज है क्योंकि इसमें असम का जो जो टोटल लैंड है उस टोटल लैंड में से thirty one point zero five lakh hectare है, वो हेक, वो उतना हेक्टेयर लैंड ही ये फ्लड प्रोन एरिया में आता है। So high percentage of flood prone area. Then earthquake and lands, जो असम की जो टोपोग्राफी है वहाँ पर अर्थक्वेक काफ़ी ज़्यादा आती है और वहाँ लैंडस्लाइड भी और अर्थक्वेक आने की वजह से वहाँ लैंडस्लाइड भी देखी जाती हैं। सो इन लैंडस्लाइड से जो आने वाली जो डेब्री है उससे रिवर बेड का जो राइज है और ज़्यादा इंक्रीज हो जाता है या अनस्टेबल होने लगता है। देन बैंक इरोजन, इन बैंक इरोजन के वजह से और इन बैंक इरोजन, ये बैंक इरोजन की वजह से वहाँ फ्लड्स देखी जाते हैं। और ये बैंक इरोजन मेनली ब्रह्मपुत्र और वहाँ की जो बराक रिवर है वहाँ देखा जाता है और, और इनकी ट्रिब्यूटरी में भी ये चीज़ें देखी जाती हैं। और इट इज़ देन और इट एस्टिमेट दैट हर साल एट थाउजेंड हेक्टेयर के अराउंड लैंड जो इस एरोजन में हम लॉस्ट कर देते हैं असम का। देन डैम्स, वहाँ जो डैम्स बने हुए हैं नदर्न साइड में, जो ऊंची साइड में, अगर उस डैम से जो अनस्टेबल या इनरेगुलर तरीके से पानी जब रिलीज़ होता है तो वो एज ए फ्लड की तरह काम करता है। सो इस पर भी असम को थोड़ा वर्क करना पड़ेगा जो प्ले, क्योंकि जब जो ये डैम्स जो असम के नॉर्दर्न साइड में बने और जब वहाँ से पानी रिलीज होता है ये पानी असम के प्लेन एरिया में जाता है और वहाँ इस चीज़ को वो फ्लड के रूप में कन्वर्ट होके वहाँ के लोगों को अफेक्ट करता है। देन वहाँ असम के जो सिटी है लाइक गुवाहाटी, गुवाहाटी की टोपोग्राफी एक उसकी शेप लाइक ए बॉल, उसकी शेप बिल्कुल बॉल की तरह है। तो बॉल में जो पानी रहता है तो वो पानी के लिए काफ़ी सूटेबल कंडीशन है। सो गुवाहाटी की टोपोग्राफी भी इसमें एक बड़ा फैक्टर है। Then unplanned expansion of urban area, जो अर्बन एरिया का जो एक्सपेंशन है वो एक अनप्लान्ड तरीके से हुआ है। सो और, और जो इंक्रोचमेंट हुआ है, और वो जो इंक्रोचमेंट हुआ वो इंक्रोचमेंट वेटलैंड्स के ऊपर हुआ है। सो अब तब भी सो अगर कभी भी रिवर में या पानी इंक्रीज होता है तो वो उन्हीं इंक्रोचमेंट एरिया में दोबारा पानी जाता है। सो ये एक बड़ा फैक्टर है। Then river also change course frequently, और रिवर भी अपना पाथ या उस अपना कोर्स फ्रीक्वेंटली चेंज करती रहती है। जो और इट इज़ वर्चुअली इम्पॉसिबल, जो कि इम्पॉसिबल है कि इसको हम कंटेन कर सकें।
सो, इसमें रेन भी एक बड़ा फैक्टर जो काफ़ी बड़ा रोल प्ले करती है बिकॉज़ तीन दिन से इतने एक्सट्रीमली हाई रेन फॉल हो रही है। सो, ये एक बिगेस्ट फैक्टर की तरह उस मैसिव फ्लड में ट्रिगर करती है। और वहाँ के रीजनल मेट्रोलॉजिकल सेंटर जो भी गुवाहाटी में है वहाँ उन्होंने तीन दिन का डेटा शेयर किया है कि तेरह जुलाई को जो रेन हुई थी वो नॉर्मल डे से 95 परसेंट ज़्यादा हुई थी और चौदह जुलाई को नॉर्मल डे से 125 परसेंट और ज़्यादा हुई थी। देन फिफ्टीन जुलाई को तो नॉर्मल डे से 224 परसेंट रेन ज़्यादा हुई थी। सो ये रेन भी उस असम फ्लड में काफ़ी एक्सट्रीमली अपना रोल प्ले कर रहे हैं। Then what needs to be done so क्या चीज़ें हैं जो हम कर सकते हैं? इसके लिए पहले हमें studying the river impact of climate change जो रिवर के बारे में हमें स्टडी करना पड़ेगा। देन वहाँ पर जो क्लाइमेट चेंज का जो क्या उसका इम्पैक्ट पड़ा वो देखना पड़ेगा। Then water flow information shared by China on the Brahmaputra China के द्वारा जो ब्रह्मपुत्र में जो पानी छोड़ा जाता है उसकी जो इन्फॉर्मेशन है वो इंडिया को टाइम पर टाइम टू टाइम देनी होगी बिकॉज़ चाइना कई बार ब्रह्मपुत्रा की रिवर की इंफॉर्मेशन इंडिया को शेयर नहीं करता। Then more then more accurate and decentralise forecast of rain जो वो थोड़ा और एक्यूरेट और डिसेंट्रलाइज होना पड़ेगा जो रेन की फोरकास्ट है बिकॉज़ कभी कभी एक से दो दिन बाद या एक दो से दो दिन लेट भी रेन के बारे में फोरकास्ट होता है। Then non existence in mainstream media इस असम के फ्लड को, इस टॉपिक को मेन स्ट्रीम मीडिया में उतनी जगह नहीं मिल रही जितनी जगह मिलनी चाहिए थी। बिकॉज़ अगर मेन स्ट्रीम मीडिया में इस टॉपिक को अगर जगह मिलेगी तो वहाँ की local government state government plus national government पर थोड़ा प्रेशर क्रिएट होगा और वहाँ ये रिलीफ ऑपरेशन और ज़्यादा तेज़ी से चलाए जाएंगे। सो, और एक और न्यूज़ है कि उसी में जो हमारे ब्रिटिश की जो रॉयल फैमिली है उन्होंने इंडियन राइनोज के प्रति अपना थोड़ा दुख शो किया है। बिकॉज़ काजीरंगा वर्ल्ड की टू थर्ड राइनो की पॉपुलेशन को कंटेन करता है। सो वन हॉर्न जो वन हॉर्न राइनो है तो उसके बारे में हमारे लिए थोड़ा इम्पोर्टेंट हो जाता है। तो वन हॉर्न राइनो जो कि largest of the Asian rhinos हैं वो असम में हैं और पर्टिकुलर इंडिया में जो असम में है। तो Assam is the home to the largest population of one horn rhino one horn rhino की लार्जेस्ट पॉपुलेशन कंटेन करता है और इसका स्टेटस आईयूसीएन में वर्नरेबल है और ये शेड्यूल वन में है of wild life protection act nineteen seventy two में। सो, अगर हम सबको असम फ्लड के बारे में और अवेयरनेस होगी और ये टॉपिक के बारे में मेन स्ट्रीम मीडिया इसको कवर करेगी तो मे भी असम के लोगों को थोड़ा हेल्प प्रोवाइड होगी। बिकॉज़ लोकल और स्टेट गवर्नमेंट के के ऊपर अभी प्रेशर बहुत ज़्यादा और अभी है बिकॉज़ ऑफ कोविड पेंडेमिक की वजह से।
बिकॉज ऑफ कोविड पेंडेमिक की वजह से रिलीफ ऑपरेशन को करने में भी प्रॉब्लम आ रही है। सो, हम सबको ये चीज़ें सोच कर और फ्लड के बारे में अवेयरनेस और ज़्यादा करनी करना होगा और असम के डेवलपमेंट के बारे में और ज़्यादा काम करना होगा बिकॉज एनुअल फ्लड के बिकॉज ऑफ एनुअल फ्लड की वजह से ये डेवलपमेंट प्रोसेस और जो डेवलपमेंट की कार काम है वो थोड़ा और स्लो हो जाते हैं। सो इस सब सो इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए ये चीज़ें करनी पड़ेगी और असम के फ्लड के बारे में थोड़ा और सोचना पड़ेगा कि आखिर हर साल ये चीज़ क्यों होती है, आखिर क्यों स्टेट गवर्नमेंट या क्यों लोकल गवर्नमेंट इस चीज़ को टैकल नहीं पर कर पाती, बिकॉज क्योंकि ये हर साल होती है तो हर साल तो इतना तो हमें मालूम पड़ जाना चाहिए कि कहाँ से ये चीज़ें स्टार्ट होती हैं तो कहाँ ये चीज़ें ख़त्म होती हैं। सो, आज के इलेक्शन में बस इतना ही। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो please subscribe the Study Center and press the bell icon for more updates and धन्यवाद।